हेलो दोस्तों, नमस्ते। बिहार शिक्षक पात्रता परीक्षा को लेकर के फिर से एक बार बिहार टीईटी अभ्यर्थी पास और फेल होंगे। जी हाँ, रिवाइज्ड रिजल्ट में फिर से सुधार किया जाएगा। साथ ही कुछ अभ्यर्थी जो फेल कर रहे थे वो अब पास कर जाएंगे, क्योंकि रिवाइज्ड आंसर की जारी होने के बाद दो से तीन प्रश्नों पे जो है चेंजिंग किया गया है। वैसे कह सकते हैं दो तीन मार्क्स तक जिन अभ्यर्थियों को नहीं हो पाया था, पहली बार जब रिजल्ट जारी किया गया था बिहार बोर्ड की तरफ से, उन अभ्यर्थियों को फेल कर दिया गया था। वहीं अभ्यर्थी रिवाइज्ड आंसर की जारी होने के बाद पास कर गए हैं। तो स्वाभाविक सी बात है कि bihar Tet का जब रिजल्ट आएगा, रिवाइज रिजल्ट, उसमें वो अभ्यर्थी पास कर जाएंगे जिन अभ्यर्थियों का एक या दो मार्क्स से नहीं हो पाया था या फिर उसका रिजल्ट जो है फेल बताया गया था। ऐसे में संशोधित रिजल्ट जारी होने के बाद वो अभ्यर्थी पास कर जाएंगे। वहीं कुछ अभ्यर्थी जो है, जो कह सकते हैं कि एक दो क्वेश्चन में जो चेंजिंग किया गया था उससे कुछ अभ्यर्थी फेल भी हो सकते हैं। साथ ही सबसे ज़्यादा नुकसान उन अभ्यर्थियों का होगा जो अभ्यर्थियों को उम्मीद था कि गलत प्रश्नों के बदले मार्क्स मिलता तो पास कर जाते, क्योंकि बिहार बोर्ड की तरफ से अभी फ़िलहाल कोई भी ऐसा बयान नहीं आया है कि गलत प्रश्नों के बदले मार्क्स देते हुए संशोधित रिजल्ट जारी किया जाएगा। एक तरफ जहां बिहार बोर्ड का अध्यक्ष और सचिव अपने जिद पे अड़े हैं कि बिहार टीईटी अभ्यर्थियों को गलत प्रश्नों के बदले मार्क्स नहीं दिया जाएगा, कहने का मतलब ये है कि गलत प्रश्नों को हटा करके ही रिजल्ट जारी किया जाएगा। वहीं दूसरी तरफ टीईटी अभ्यर्थी भी अपने जिद पे अड़े हैं कि गलत प्रश्नों के बदले मार्क्स लेकर रहेंगे। इसी बात को लेकर के कभी टीईटी अभ्यर्थी हंगामा करते हैं तो कभी जो है हाई कोर्ट में भी आप सब जानते हैं कि केस दायर कर दिया गया है, गलत प्रश्नों के बदले मार्क्स मिलना चाहिए। ऐसे में अब देखना यह है कि संशोधित रिजल्ट जो जारी किया जाता है वो गलत प्रश्नों का मार्क्स देकर जारी किया जाएगा या फिर गलत प्रश्नों को हटा करके संशोधित रिजल्ट जारी किया जाएगा।
तो दोस्तों इस।